दोस्तों, hindustan aeronautics limited यानी HAL की बात करें तो फ्राइडे को स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली। अब डिफेंस सेक्टर के इस मजबूत खिलाड़ी में निवेश का क्या यह सही मौका है या फिर अभी भी इसमें करेक्शन की संभावना बनी हुई है? तो यहाँ पे क्वार्टर टू की तैयारी कंपनी ने कर ली है और इसकी जानकारी एक्सचेंज को दी है नोटिस के माध्यम से। तो अब देख सकते हो कि जल्दी क्वार्टर टू आएगा। क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद आगे की संभावना तय हो सकती है। इसके अलावा एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, HAL के मैनेजमेंट में यहाँ पे बदलाव हुआ है। तो क्या HAL जो डिफेंस सेक्टर की मेक इन इंडिया के तहत बहुत सारे इक्विपमेंट बना के, बहुत सारे वेपन बना के एक्सपोर्ट कर रहे हैं, क्या ये खिलाड़ी आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम BEL यानी bharat electronics limited की बात करें तो इसके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। मंडे से ये निफ्टी 50 का हिस्सा बनने जा रहा है और साथ में यहाँ पे कुछ और बड़ी अपडेट भी है। BEL अगर आप देखें तो इन्होंने इजराइल की कंपनी के साथ में एक पार्टनरशिप भी की है। क्या स्टॉक आने वाले समय बेहतर कर सकता है? लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले HAL के कारोबार की बात कर ले तो 4475 पर क्लोजिंग देखने को मिली फ्राइडे को, 2.42% की शानदार तेज़ी के साथ। अब आप ये देख ही सकते हो कि इसमें करेक्शन बहुत ज़्यादा हो चुका है, पिछले दिनों स्टॉक नीचे आया, अब यहाँ से एक बाउंस बैक की संभावना बन चुकी है। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, HAL limited ने एक्सचेंज को जानकारी दी है कि उन्होंने क्वार्टर टू की तैयारी कर ली है और इसके लिए अब इनसाइडर ट्रेडिंग के तहत ट्रेडिंग विंडो को क्लोज करने का फैसला किया गया है। तो 30 सितंबर 2024 से लेकर जब तक कंपनी अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर देगी, उसके 48 घंटे के बाद में ही सबसे नॉर्मल ट्रेडिंग की संभावना बनेगी जो कंपनी से संबंधित है, चाहे बोर्ड के मेंबर्स हो या फिर कंपनी के एम्प्लॉयज हो, सबके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है। तो ये ट्रेडिंग विंडो अब क्लोज हो चुकी है जो आने वाले समय खुलेगी। तो सेबी का जो रूल्स है कि एक बार रिजल्ट पूरा कंफर्म हो जाता है और अंदर से मैनेजमेंट को पता चल जाता है कि रिजल्ट कैसा है, उसके बाद में उनके लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज की जाती है ताकि वो मिसयूज न कर ले इस जो रिजल्ट की संभावना को, पॉजिटिव और निगेटिव संभावना उनको पता होती है और ऐसे में उसका गैर फायदा उठाएंगे, इसलिए इनसाइडर ट्रेडिंग को क्लोज किया जाता है। तो अब डेट हमारे सामने आ चुकी है, जल्दी हमारे सामने क्वार्टर टू का रिजल्ट होगा। अगर रिजल्ट बेहतर होगा तो एक शानदार तेजी की शुरुआत फिर हो जाएगी स्टॉक के अंदर। अब एक और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, HAL limited ने जो एक्सचेंज को जानकारी दी है उनके मैनेजमेंट में कुछ यहाँ पे बदलाव हुआ है। तो देख सकते हो कि मिस्टर तापस घोष, उनका डेजिग्नेशन हुआ है जनरल मैनेजर पोस्ट पे और ये जो चेंजेस है आप देख सकते हो कि 30/9/2024 से होगा।
और रीजन फॉर चेंज है सुपर नरेशन। अब कंपनी की संभावनाओं को अगर आप देखें तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। एक समय कंपनी में भारी भरकम कर्ज था, लेकिन अब कंपनी डेट फ्री हो चुकी है। कंपनी पिछले पाँच सालों से काफ़ी अच्छे रिजल्ट दे रही है। इनका C A G R twenty six point five percent के आसपास है और पिछले तीन साल का अगर आप आर ओ ई देखें तो twenty eight point four percent के आसपास है, काफ़ी अच्छा आर ओ ई का ट्रैक रिकॉर्ड है। और कंपनी 29.6 परसेंट का हेल्दी डिविडेंड पे आउट करती है। कंपनी की वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट भी कम हुई है, तो थर्टी पहले sixty two point two days थे जो घट के thirty seven point one days के आसपास आ गए। तो ये आप देखिए इसकी सेहत की संभावनाओं को देखें तो आपको समझ आएगा कि कंपनी वाकई में बहुत मजबूत है। सेल्स ग्रोथ देखें तो काफ़ी अच्छी है, पिछले दस साल के हिसाब से सेवन परसेंट था, फाइव ईयर के हिसाब से देखें तो नाइन परसेंट है, थ्री ईयर के हिसाब से ये टेन परसेंट है, तो इस T T M thirteen percent है, यानी पिछले दस सालों से सेल्स ग्रोथ लगातार बढ़ रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से इलेवन परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से देखें तो बढ़ के ट्वेंटी सिक्स परसेंट हुआ और थ्री ईयर के हिसाब से थर्टी थ्री परसेंट हो गया, इस T T M thirty seven percent है। तो प्रॉफिट ग्रोथ भी पिछले दस साल से लगातार बढ़ रहा है हर साल। स्टॉक की सी ए जी आर देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से सिक्सटी सेवन परसेंट था, जो थ्री ईयर के हिसाब से बढ़ के एटी एट परसेंट हुआ और वन ईयर के हिसाब से one hundred thirty two percent है, जो सी ए जी आर भी लगातार बढ़ रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो टेन ईयर के हिसाब से ट्वेंटी थ्री परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से twenty seven percent, three year के हिसाब से देखें तो ट्वेंटी एट परसेंट और लास्ट ईयर ट्वेंटी नाइन परसेंट, यानी आर ओ ई भी लगातार बढ़ रहा है। कुल मिला के बहुत ही बेहतर प्रदर्शन है। इस समय लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके डिफेंस सेक्टर के इस मजबूत खिलाड़ी में दाव लगाना चाहिए। अब चलते हैं हम bharat electronics limited की तरफ। तो 291 पर क्लोजिंग थी, पॉइंट फाइव जीरो परसेंट की तेजी देखने को मिली। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, बी एल अब मंडे से निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बनने जा रहा है और इससे आप देख सकते हो कि काफ़ी बड़ा निवेश नया आने की संभावना बनेगी। तो ट्रेंट और बी एल दोनों को ही निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बनाया जा रहा है और इनके अंदर 800 मिलियन डॉलर का नया निवेश आने की संभावना बन रही है। तो ट्रेंट और bharat electronics limited दोनों ही निफ्टी फिफ्टी का मंडे से हिस्सा बन जाएंगे और यह डिवीज लैब और L T I mind tree की जगह लगी, दोनों इस समय एन एस ई से इनको रिमूव कर दिया गया है। तो नोमा ने जो अंदाज़ा लगाया कि करीब 495 मिलियन डॉलर का निवेश ट्रेंट में आ सकता है और 336 मिलियन डॉलर का नया निवेश है वो ट्रेंट बी एल लिमिटेड यानी bharat electronics limited में आ सकता है। अब इन दोनों स्टॉक को निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी इंडेक्स से बाहर कर दिया गया क्योंकि ये निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बन चुके हैं। इनकी अब देखे तो जो पोजीशन बदल चुकी है और इसीलिए अब आप देख सकते हो कि ये आने वाले समय निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करते हुए दिखाई देंगे। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है बी एल के लिए। एक बड़ी गुड न्यूज़ और निकल के आ रही है, यहाँ पे बी एल लिमिटेड ने इजराइल एरोस्पेस कंपनी के साथ में एक जॉइंट वेंचर्स बनाया और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की तरफ से इसको अप्रूवल मिल चुका है। तो फ्राइडे को एक्सचेंज फाइलिंग में इन्होंने जानकारी दी कि इसराइल की कंपनी के साथ में इनका जॉइंट वेंचर्स है जिसको सरकार की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है।
तो यहाँ पे ऑथोराइज शेयर कैपिटल कंपनी का 8.2 करोड़ है और paid up share capital 4.1 crore का है। तो इस जॉइंट वेंचर्स का मकसद है कि यहाँ पे जो प्रोडक्ट सपोर्ट है उसको रिपेयर मेंटेनेंस का काम कंपनी दोनों मिलके करेंगी, जिसमें आप देखें तो मिसाइल सिस्टम को और मजबूती से आगे बढ़ा पाएंगे दोनों मिलके। तो बी एल लगातार तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि शेयर प्राइस इसकी काफ़ी कम है इस समय, काफ़ी सस्ता स्टॉक मिल रहा है। पिछले दिनों तीन सौ के ऊपर था, अब तीन सौ से भी नीचे आ गया है। और जैसे कि डिफेंस सेक्टर के लिए सरकार ने बहुत सारी अनाउंसमेंट कर दी है, उसका फ़ायदा इन कंपनियों को मिलेगा। ये दोनों पी एस ओ स्टॉक जो आने वाले समय मल्टी बैगर बन सकते हैं। लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आपको निवेश के बारे में सोचना चाहिए। अब कंपनी के सेल्स ग्रोथ की बात करें तो बहुत ही बेहतर रहा है। टेन ईयर के हिसाब से इसका सेल्स ग्रोथ देखें तो ट्वेल्व परसेंट के आसपास था। फाइव ईयर के हिसाब से थोड़ा सा गिर के इलेवन परसेंट के आसपास आ गया, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से बढ़ के फिर से थर्टीन परसेंट तक पहुंच गया और इस टी टी एम सिक्सटीन परसेंट है, यानी सेल्स ग्रोथ लगातार बढ़ रहा है। बात प्रॉफिट ग्रोथ की करें तो टेन ईयर के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से बढ़ के सिक्सटीन परसेंट हुआ और थ्री ईयर के हिसाब से बढ़ते हुए ट्वेंटी फोर परसेंट तक चला गया और इस टी टी एम वो सीधा थर्टी फोर परसेंट पर चला गया। तो प्रॉफिट ग्रोथ भी लगातार बढ़ रहा है। बात करें स्टॉक के सी ए जी आर की तो टेन ईयर के हिसाब से थर्टी परसेंट है, जो फाइव ईयर के हिसाब से बढ़ के फिफ्टी टू परसेंट हो गया और थ्री ईयर के हिसाब से देखें तो सिक्सटी थ्री परसेंट तक पहुंच गया और वन ईयर के हिसाब से वन हंड्रेड ट्वेल्व परसेंट का ज़बरदस्त जंप, यानी सी ए जी आर में भी ज़बरदस्त वृद्धि है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो टेन ईयर के हिसाब से ट्वेंटी परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से बढ़ते हुए ट्वेंटी टू परसेंट हो गया और थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी थ्री परसेंट, जो लास्ट ईयर ट्वेंटी सिक्स परसेंट तक पहुंच गया। तो आर ओ ई में भी ज़बरदस्त वृद्धि है। कुल मिला के आंकड़े बहुत उत्साहवर्धक है। ऐसे में डिफेंस सेक्टर के दोनों स्टॉक में दाव लगाना चाहिए, आने वाले समय आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.